Hello everyone, my name is Shashi kumar and I am a second year MBBS student. Guys, आज का जो वीडियो है ना काफ़ी सीरियस है, ठीक है, काफ़ी सीरियस है ना, काफ़ी रियलिटी पे बेस्ड है। तो अगर आपके पास हिम्मत हो देखने का तो देखना, ठीक है। और अगर आप नीट एस्पिरेंट हो, ठीक है, तो इस वीडियो को देखने के बाद अगर आप डीमोटिवेट ना होगे तब ये वीडियो देखना, क्योंकि इस वीडियो से मेरा मकसद ये नहीं है कि आपको डिमोटिवेट करना, ठीक है, मकसद बस ये है कि आपको सच्चाई बताना, ठीक है। क्योंकि एक स्टूडेंट ने मेरे से डायरेक्टली बोला कि भैया आप लोग ऐसे हैं कि आप लोग एमबीबीएस की रियलिटी नहीं बताते हैं, ठीक है, जो रियलिटी होती है आखिर कॉलेज में वो आप रियलिटी नहीं बताते हो, वो रियलिटी हम लोगों को कॉलेज में आने के बाद पता चलता है। गाइस ऐसा है कि ये रियलिटी हमें भी पहले नहीं पता था, ठीक है, जब मैं कॉलेज में आया तो फिर भी उसके बाद ही मुझे पता चला, ठीक है। तो इसमें कोई बड़ी सी बात नहीं कि वो रियलिटी आपको पहले से पता होनी ही चाहिए, नीट नीट के प्रिपरेशन के टाइम में ही पता होनी चाहिए, ऐसा कुछ नहीं कि पता होना ज़रूरी है। बट फिर भी मैं आपको रियलिटी बताऊंगा, अगर आप सुन सको तो सुनना, ठीक है। और इस रियलिटी को जानने के बाद अगर आप फिर भी अपने आप को मोटिवेट रख सको तो ये वीडियो को देखना, वरना स्किप कर सकते हो, वरना स्किप कर सकते हो। फाइन, वीडियो शुरू करते हैं। मैं कुछ क्वेश्चंस में इस वीडियो को बनाया हूं, ठीक है। कुछ क्वेश्चन जो मेरे से बच्चे पूछे कि एमबीबीएस में क्या ऐसा है, एमबीबीएस में ऐसा है, तो उस क्वेश्चंस को लेके मैं आपको इस वीडियो में आगे बढ़ाऊंगा। तो सबसे पहला चीज़ होती है कि नीट के टाइम में आप पढ़ते तीन किताब है मात्र, एमबीबीएस में आपको सोलह से सत्रह बुक्स पढ़ने हैं, ठीक है, बोले तो सब्जेक्ट सब्जेक्ट है ये, ठीक है। तो सबसे बड़ी रियलिटी ये है कि आपको पढ़ना बहुत है, पढ़ना बहुत है, अनगिनत पढ़ना इतना है कि जब आप एमबीबीएस कंप्लीट करके आप जब कॉलेज छोड़ोगे ना, दूसरे कॉलेज में पीजी की प्रिपरेशन के लिए जाओगे ना, तो आपके हाइट के बराबर आपका बुक हो जाएगा। वो भी बुक ऐसे ऐसे होते हैं कि उसका वजन तीन किलो चार किलो के आसपास होता है। समझ सकते हो आपकी पढ़ना कितना है। फाइन। उसके बाद अगर आप फर्स्ट ईयर में हो, अगर आप फर्स्ट ईयर में हो या फर्स्ट ईयर में आए हो, तो आपके पास मात्र तीन सब्जेक्ट मिलते हैं, ठीक है। उसमें से एक सब्जेक्ट जो होता है टोटली आपके लिए न्यू होता है, दैट इज एनाटॉमी, ठीक है। तो वो स्टूडेंट्स को थोड़ा सा टफ लगता है, बट वो आपको करना पड़ेगा, ठीक है। दूसरी क्वेश्चन ये है कि एमबीबीएस में आने के बाद जो स्टूडेंट के ऊपर जो होता है प्रेशर पढ़ाई का, वो इंक्रीज हो जाता है और वो अपने हॉबीज़ को छोड़ देते हैं, ठीक है, मतलब अपने हॉबीज़ को भूल जाते हैं, ठीक है, अपने हॉबीज़ के ऊपर वो टाइम नहीं दे पाते हैं, ऐसे बोल सकते हैं। लेकिन ऐसा कुछ नहीं है गाइस, एमबीबीएस में ऐसा है कि जब आप फर्स्ट ईयर में आते हो, जब आप फर्स्ट ईयर में आते हो तो आपके पास अनलिमिटेड टाइम होता है अपने आप को दिखाने का। मतलब अगर आपके अंदर कुछ टैलेंट है तो आप अपने सीनियर्स को बता सकते हो, अपने कॉलेज के स्टेज परफॉर्मेंस में अपने आप को शो कर सकते हो। तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं है कि आप अपना हॉबीज़ को पूरा कंप्लीटली ख़त्म कर दो, ऐसा नहीं है, ठीक है। अगर आप में कोई टैलेंट है, कोई हॉबीज़ है, कुछ आप करना चाहते हो तो आप कॉलेज में आके कर सकते हो। बट, बट सुनो, फर्स्ट ईयर में कर सकते हो, सेकेंड ईयर में कर सकते हो, थर्ड ईयर के बाद आपको सीरियस होना पड़ेगा अपने स्टडीज़ को लेके, क्योंकि थर्ड ईयर से आपका नंबर ऑफ सब्जेक्ट बढ़ जाते हैं। फर्स्ट ईयर में तीन, सेकेंड ईयर में तीन, बट थर्ड ईयर में ज़्यादा हो जाता है, ठीक है। तो आपको सेकेंड ईयर तक आप जितना मस्ती करना चाहो आप कर सकते हो, as a junior as a senior दोनों आप मस्ती कर सकते हो, आपके पास पूरा टाइम है, अपने हॉबीज़ को भी टाइम दे सकते हो, ठीक है। थर्ड क्वेश्चन, एमबीबीएस में आने के बाद देखो गाइस लाइफ सेट नहीं होती है, ठीक है, लाइफ सेट नहीं होती है। ये बहुत सारे नीट एस्पिरेंट्स को ऐसा कंफ्यूजन रहता है कि एमबीबीएस कॉलेज में चले गए एंड पैसा मिलने लगेगा, ये होने लगेगा, ठीक है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। आपको साढ़े पाँच साल का एमबीबीएस कोर्स कंप्लीट करोगे तब जाके आपको थोड़ा थोड़ा पैसा मिलेगा, थोड़ा थोड़ा, ठीक है। जब आप इंटर्नशिप में आओगे, जैसा कि मेरे कॉलेज का कंडीशन है कि आपको फिफ्टीन थाउजेंड इंटर्नशिप में मिलता है, उससे पहले आपको एक रुपया तक नहीं मिलता है गवर्नमेंट की तरफ से। तो एमबीबीएस में आने के बाद लाइफ सेट नहीं है। लाइफ सेट का मतलब यही होता है कि अर्निंग करना शुरू कर देना, बट ऐसा कुछ नहीं होता है। एमबीबीएस कंप्लीट करने के बाद ही आप अर्निंग करोगे, और वो भी आप एमबीबीएस के बाद अगर पीजी करोगे तब जाके कुछ अच्छा डॉक्टर बनोगे एंड कुछ अच्छा अमाउंट अर्न कर पाओगे, ठीक है। तो एमबीबीएस में आने के बाद लाइफ सेट नहीं है। हाँ, एक चीज़ बोल सकते हैं कि आपने एक सीढ़ी चढ़ लिया, सक्सेस का एक सीढ़ी जो होता है जिसको नीट बोलते हैं, नीट, वो आपने पार करके अगले सीढ़ी की तरफ चला गया जहां पे आपका चांसेस है कि आप लाइफ में कुछ अच्छा कर पाओगे, ठीक है। तो ये चीज़ आप समझो कि आपका एमबीबीएस में लाइफ सेट नहीं है, सेट है बट उसके बाद भी आपको खुद बहुत मेहनत करना पड़ेगा, ठीक है, तब जाके आप कुछ अच्छा कर पाओगे, ठीक है। एक चीज़ समझो, जैसे कि मान लो ये एक गेट है, ठीक है, नीट नीट जो एग्जाम है ना, ये एक ऐसा एग्जाम है जो इस बड़े से रूम के लिए, जैसे मान लो ये गेट है, इस गेट के अंदर एक बहुत बड़ा रूम है, ठीक है, जहाँ पे काफ़ी सारे एमबीबीएस स्टूडेंट हैं। तो ये नीट जो एग्जाम है ना, इस गेट में एंट्री देने के लिए जस्ट आपको है, ठीक है, उसके अंदर क्या हो रहा है ये आपको कॉलेज में आके पता चलेगा, ठीक है। तो बट इसको लेके आपको डिमोटिवेट नहीं होना है, ठीक है। बहुत सारे स्टूडेंट जो हैं कॉलेज में आके बहुत अच्छा करते हैं और बहुत सारे स्टूडेंट टॉपर टॉपर लोग भी होते हैं जो नीट में अच्छा टॉप किए हैं, अच्छा मार्क्स लाए हैं, वो भी आके यहाँ पे नॉर्मली रह जाते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं है कि आपको यहाँ पे आके पूरा रिलैक्स हो जाना है, रिलैक्स नहीं होना है, आपको पढ़ते रहना है। जिस जोश से आप नीट में पढ़ रहे थे, अगर वही जोश से आप एमबीबीएस में पढ़ते रह जाओगे ना, तो आप बहुत अच्छा कर सकते हो। Fine. And the next question है कि एमबीबीएस में आने के बाद आप सोशल नहीं रह पाते हैं। सोशल रहने का क्या मतलब है कि आप अपने जितने भी फ्रेंड्स थे, जितने भी फ्रेंड्स थे सबको भूलना पड़ता है, ठीक है। ऐसा है कि मतलब खुद के पढ़ाई में पूरा टाइम देना है कि हरदम पढ़ाई पढ़ाई पढ़ाई। देखो इस पढ़ना तो है, पढ़ना है, ये मैं हमेशा बोलूँगा कि आपको बहुत पढ़ना है, जितना आप सोच भी नहीं सकते उतना पढ़ना है। बट आप अपने फ्रेंड्स के साथ पार्टी इंजॉय कर सकते हो, सब कुछ के साथ आप पढ़ सकते हो, ठीक है। ऐसा नहीं है कि आपको पूरे दिन पढ़ना है। गाइस अगर ऐसा मैं बताऊं कि फर्स्ट ईयर में जब आप आते हो ना, फर्स्ट ईयर में जब आप आते हो, अगर हर रोज़ का आप तीन घंटा भी इफेक्टिवली पढ़ोगे ना, मात्र तीन घंटा, तो you can अच्छा कर पाओगे, ठीक है, अच्छा कर पाओगे। तो ऐसा नहीं कि आप फ्रेंड्स के साथ टाइम स्पेंड नहीं कर सकते, आप सब कुछ कर सकते हो, सब कुछ, बट सब कुछ के साथ साथ आपको पढ़ना है, ठीक है। तो आप सोशल भी रह सकते हो, आप अपने पेरेंट्स के साथ, फ्रेंड्स के साथ, दोस्तों, स्कूल फ्रेंड्स जो भी है आपके, सबके साथ आप टाइम स्पेंड कर सकते हो, आपके पास टाइम है। बट मैं बोल रहा हूँ ना कि एवरीथिंग के साथ साथ आपको पढ़ाई को कंटिन्यू करना है, प्रियोरिटी इसे भी देना है। ऐसा नहीं कि ये कुछ नहीं है, पढ़ाई अब करना ही नहीं। गाइस एक बहुत सी बहुत बड़ी कन्फ्यूजन होती है स्टूडेंट्स के बीच में कि अगर वो बायोलॉजी ले लिए, ठीक है, तो उसे बहुत पढ़ना है, इंजीनियरिंग वाला जो होता है मैथ वाला उसे नहीं पढ़ना होता है। गाइस एक चीज़ बताता हूँ कि ऐसा कौन सा फील्ड है जहाँ लोग, लोगों को नहीं पढ़ना है, ऐसा कौन सा फील्ड है जहाँ नहीं पढ़ना है। हर जगह आपको सक्सेस पाने के लिए मेहनत करना पड़ेगा, चाहे वो इंजीनियरिंग हो, चाहे वो मेडिकल हो, चाहे वो यूपीएससी का एग्जाम क्यों ना हो। गाइस पता है ना कि यूपीएससी से निकलने वाले जो ऑफिसर होते हैं वो भी टेंशन एंड प्रेशर की वजह से कभी-कभी सुसाइड कर लेते हैं, ठीक है। तो ऐसा नहीं कि प्रेशर वहाँ नहीं है, टेंशन वहाँ नहीं है, पैसे हैं, पैसे हर जगह हैं, लेकिन गाइस उस चीज़ को पाने के लिए, पैसे को पाने के लिए, ठीक है, पैसा अर्न करने के लिए आपको स्ट्रगल करना पड़ेगा, ठीक है। आपने स्ट्रगल का एक फेस बस पार किया, दैट इज नीट, बट आपको ऐसे ऐसे बहुत एग्जाम एमबीबीएस में आपको देने पड़ेंगे, ठीक है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आती है कि एमबीबीएस में फेल होते हैं बच्चे, फेल होते हैं, ठीक है। ये बहुत सारे मतलब ऐसा होता है कि उन लोगों को लगता है कि एमबीबीएस में चले गए, अब कोई एग्ज़ाम नहीं है तो बस अब पढ़ते जाना है, पढ़ते जाना है, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं है गाइज, एग्ज़ाम होता है हर ईयर में, आपको तीन तीन चार चार एग्ज़ाम देना पड़ेगा, ठीक है। सेमेस्टर होंगे, यूनिवर्सिटी होंगे, और उस एग्ज़ाम में गाइज काफ़ी मात्रा में बच्चे फेल भी होते हैं, ये चीज़ याद रखना। अगर आप कॉलेज में आके फुल मस्ती ही करोगे देन चांसेस है कि आप फेल कर जाओगे। और गाइस अगर फेल कर जाओगे तो ऐसा होता है कि आप जूनियर के साथ फिर पढ़ने चले जाओगे, ठीक है। अगर सब देखो गाइस एक चीज़ होता है कि आप यूनिवर्सिटी का एग्जाम दिए, यूनिवर्सिटी का एग्जाम देने के बाद अगर उसमें फेल कर गए देन आपको सप्लीमेंट्री एग्जाम देना पड़ेगा, और अगर आप सप्लीमेंट्री एग्जाम में भी फेल हो गए देन आपको जूनियर के साथ पढ़ना पड़ेगा। ये रियलिटी है। तो आप समझो कि आपको पढ़ना है यहाँ भी, तो आपको यहाँ आके पढ़ना पड़ेगा, एंड अगर आप नहीं पढ़ोगे तो फेल करोगे, एंड फेल करने के बाद आपको फिर से जूनियर बैच के साथ जाके पढ़ना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है कि एमबीबीएस में पैसे नहीं हैं, ठीक है। बहुत बड़ा क्वेश्चन है कि एमबीबीएस करने के बाद पीजी करना मस्ट है, और पीजी अगर नहीं करते हैं तो कुछ भी पैसा नहीं है, ठीक है। गाइस एक चीज़ समझो कि अगर आप एमबीबीएस को ढंग तरीके से कर लेते हो, ढंग तरीके से बोले तो अच्छे से पढ़ के, अच्छे से सीख के, कॉलेज के हॉस्पिटल में जाके खुद को सीरियस रह के सीखोगे ना चीज़ों को, तो आप बहुत अच्छा एमबीबीएस के बाद भी पैसा अर्न कर सकते हो।
गाइस एक चीज़ बताता हूँ, अगर नॉर्मल अर्निंग का बताएं कि एमबीबीएस के बाद लोग कितने नॉर्मल अर्निंग कर सकते हैं, तो आई थिंक 60 से 70 हज़ार, ठीक है, पर मंथ आराम से कर सकते हैं, ठीक है। क्योंकि कोई भी मेडिकल ऑफिसर के पद पे अगर वो जाएंगे तो 60 से 70 हज़ार गवर्नमेंट की तरफ से उन्हें मिलता ही है, ठीक है। तो इसमें आपको सोचना नहीं है, बट अगर आप कहीं और भी प्रैक्टिस कर रहे हैं या फिर खुद का क्लिनिक सेटअप है तो आप वहाँ पे और ज़्यादा अर्न कर सकते हो। गाइस एक चीज़ बताते हैं कि अगर आप पीजी कर लेते हो, ठीक है, एमबीबीएस के बाद अगर पीजी कर लेते हो देन आपका अर्निंग 3 टाइम्स बढ़ जाएगा, ठीक है। तो आप ये चीज़ समझो कि पीजी करने के बाद बस अर्निंग बढ़ती है, ठीक है, बट पीजी करने के लिए आपको एक एग्ज़ाम देना पड़ता है जो नीट से भी टफ है। नेक्स्ट नाम है उसका, जो आपको एमबीबीएस के इंटर्नशिप के बाद आपको देना पड़ेगा। फाइन, तो ये चीज़ आपको पता होना चाहिए। आई थिंक आपको एवरीथिंग पता होना चाहिए। अब एक बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है जो मेरे से उस स्टूडेंट ने पूछा कि भैया क्या आपने एमबीबीएस में आने के बाद रिग्रेट फील किया? क्या आपको एमबीबीएस में आने के बाद जो भी सच्चाई पता चला एमबीबीएस का, क्या आपने उसके बाद रिग्रेट फील किया कि क्यों आ गए हम इधर, ठीक है, इससे बेटर हम कुछ और ऑप्शन चूज कर सकते थे, ठीक है। गाइस एक चीज़ होता है ड्रीम। ड्रीम मतलब मुझे लाइफ में ये करना है, मतलब मुझे लाइफ में डॉक्टर बनना है। गाइस उस ड्रीम को कंप्लीट करने के लिए आपको कितना भी स्ट्रगल करना पड़े, आपको वो स्ट्रगल करना पड़ेगा, ठीक है, आपको स्ट्रगल करना चाहिए, ठीक है। ऐसा नहीं कि स्ट्रगल करने के बजाय आप रिग्रेट फील कर रहे हो कि क्यों आ गए, ठीक है। मैंने नीट दिया, बहुत मेहनत करके नीट दिया, ठीक है, नीट देने के बाद कॉलेज में आ गए, देन पता चला कि कॉलेज में और भी बहुत पढ़ना है, ठीक है। गाइस कहाँ मेहनत नहीं करना यार, कहाँ मेहनत नहीं करना, हर जगह मेहनत करना है, ठीक है। तो कॉलेज में आने के बाद पता चला कि कॉलेज में बहुत पढ़ना है, ठीक है, बट ऐसा नहीं कि ऐसा पता चलने के बाद मुझे पीछे पैर पीछे कर लेना है और मुझे रिग्रेट फील करना है कि क्यों आ गए। नहीं, मैंने एक सपना देखा था कि मुझे डॉक्टर बनना है, उसके लिए कितना भी मेहनत करना पड़े मैं करूँगा, ठीक है। तो आपको भी रिग्रेट फील ना करना है और अभी भी जो नीट एस्पिरेंट मेरा वीडियो देख रहे हैं उनको भी डीमोटिवेट नहीं होना है, डीमोटिवेट होना ही नहीं यार, ठीक है। लाइफ में अभी भी आपके पास स्ट्रगल है, ठीक है। एक चीज़ बता रहा हूँ कि अगर आप स्ट्रगल करके अभी नीट निकाल लोगे ना, देन आपका कॉलेज में कोई दिक्कत नहीं होगा, ठीक है। आपको कॉलेज में कोई दिक्कत नहीं होगा, आप हर सेमेस्टर को, हर यूनिवर्सिटी एग्जाम को बहुत आसानी से आप निकाल लोगे, ठीक है, बशर्ते कि आपको कॉलेज में आके ज़्यादा मस्ती नहीं करना है, ठीक है। मस्ती करना है बट एक लेवल में, फाइन। तो आई थिंक वीडियो आपको समझ में आया होगा, एमबीबीएस की कुछ रियलिटी पता चली होगी, ठीक है। तो अगर वीडियो अच्छा लगा तो उन स्टूडेंट को साथ शेयर कर दो जिसे लगता है कि एमबीबीएस बहुत गलत है, ठीक है। यहाँ पे पैर रखना मतलब समुद्र में छलांग मारना, ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। समझदारी से काम लो, ठीक है, खुद को मोटिवेट रखो एंड फोकस करो अभी जहाँ पे आप हो, जहाँ पे आप हो वहाँ पे फोकस करो कि वहाँ पे कैसे बेस्ट देना है, ठीक है। उसके बाद वहाँ के बाद जब आप ऊपर की सीढ़ी पे जाओ तो वहाँ पे फिर बेस्ट देने का कोशिश करो, ठीक है। बाकी सब लाइफ एकदम अच्छा से चलेगा, ठीक है। एमबीबीएस में मेरा भी लाइफ अच्छा चल रहा है, ठीक है। ऐसा कुछ नहीं कि टेंशन में है, प्रेशर में है, ऐसा कुछ नहीं होता है, ठीक है। प्रेशर आते हैं, टेंशन आते हैं, एग्जाम के टाइम में आते हैं, ठीक है। ये रियलिटी है कि एग्जाम के टाइम में आपको बहुत प्रेशर आएगा, ठीक है, टेंशन आएगा। प्रोफेसर्स के भी प्रेशर झेलने पड़ते हैं, सब कुछ होता है, बट सब कुछ के साथ साथ इंजॉयमेंट के साथ साथ पढ़ाई भी होता है। Fine, thank you watching this video, bye bye, take care. कोई भी दिक्कत होगा अभी भी कमेंट कर सकते हो, मैं ट्राई करूंगा इस वीडियो का कमेंट सेक्शन का रिप्लाई करने का। Bye bye.